नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stitching में आपका स्वागत है। इस वीडियो में स्लीव डिज़ाइन का कंप्लीट ट्यूटोरियल आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये देखिए, मैंने अस्तर का जो स्लीव की कटिंग की हुई वो पीस मैंने यहाँ पर ले लिया है। ये हमारा परफेक्ट जो मेजरमेंट होता है स्लीव का, उसी तरीके से मैंने इसमें कटिंग की है। और यहाँ पर मैं पौन पौन इंच पर निशान लगा रही हूँ। एक इंच पर भी मैंने टू पॉइंट यहाँ पर कम रखा हुआ है। तो जैसे हम दोनों साइड इसको लेंगे तो हमारा डेढ़ इंच के समथिंग हो जाएगा और इस पर मैं कटिंग कर लेती हूँ। अब ये देखिए, मैंने मेन फैब्रिक भी ले लिया यहाँ पर और इसको हम हाफ में डिवाइड कर लेंगे। आप मेन फैब्रिक थोड़ा ज़्यादा काटें और जो अस्तर का कपड़ा है उसको एग्जैक्ट जो नाप है उसी नाप से हमें काटना है। और इस तरीके से रखते हुए बॉटम पार्ट पर हमें सिलाई करके दोनों जो हमारे पार्ट है स्लीव के, उनको इसी तरीके से स्लीव करके और सिलाई करके हमें पलट लेना है। उल्टे सीधे का ध्यान रखते हुए आप दोनों को इसी तरीके से स्टिच करें। एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैं यहाँ पर कटिंग कर देती हूँ। और हम इसको यहाँ से इस तरीके से पलट लेंगे और कोई भी पिन की मदद से यहाँ पर जो नोक है उसको एकदम अच्छे से निकाल लेंगे। दूसरे को भी हम इसी तरीके से कर लेंगे। स्लीव के दोनों पार्ट हमारे इस तरीके से हो गए हैं रेडी। अब हम इसमें किनारे वाली सिलाई लगा देंगे। दोनों ही पार्ट्स में हमें किनारे वाली सिलाई लगानी है।
अब ये देखिए सिलाई हमारी यहाँ पर लग चुकी है। मैं यहाँ पर दो Pin अटैच करके जो भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है स्लीव पर उसको मैं सिलाई करके हम उसको कटिंग कर देंगे। अभी देखिए मैंने डोरी पाइपिंग यहाँ पर ली है, मैंने पहले ही बना ली थी डोरी पाइपिंग। अब इसको जो सेंटर पार्ट है जहाँ हमने कटिंग करी थी वहाँ पर हम इसको अटैच करेंगे। तो बॉटम साइड से मैं इसको अटैच कर रही हूँ, तो वहाँ पर हमें थोड़ा सा इस तरीके से फोल्ड करना है, ये देखिए, और फिर इसको यहाँ पर हम अटैच करेंगे। दूसरे पार्ट में भी हमें ऐसे ही करना है। ये देखिए दोनों में मैंने यहाँ पर पाइपिंग लगा ली है, ये इस तरीके से हमारा आएगा। अब मैंने एक पट्टी ली हुई है जिसकी लंबाई ये देखिए, जिसकी चौड़ाई दो इंच है और लंबाई का कोई फिक्स मेजरमेंट नहीं है, जितनी आपको यहाँ पर बो लगानी है तो आप उसके अकॉर्डिंग बना सकते हैं जितनी आपकी स्लीव है। मेरी स्लीव यहाँ पर पाँच इंच रेडी रहेगी और इस पट्टी को इस तरीके से सिलाई लगाकर हमें पलट लेना है। एक साइड से यहाँ देखिए मैंने पेचकस की मदद से इसको पलट लिया है। पेंसिल वगैरह पेन वगैरह कुछ भी यहाँ पर ले सकते हैं। पलट के अच्छे से इसकी नोक निकाल लें। अब मैं इस पर एक बार प्रेस कर लेती हूँ। प्रेस मैंने पट्टी पर कर ली है। अभी देखिए पौन इंच हमने उसकी कटिंग करी थी डबल में, तो वो हमारा डेढ़ इंच हो जाता है और हाफ हाफ इंच हमारा दोनों साइड जो बो में सिलाई में जाएगा। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर ढाई इंच की स्ट्रिप कटिंग कर रही हूँ। तो ढाई ढाई इंच पर हमें कुछ स्ट्रिप इस तरीके से कटिंग कर लेनी है।
ये देखिए, ये मैंने यहाँ पर कटिंग कर ली। अब मुझे, मैंने एक हाथ की सुई यहाँ पर ली हुई है और कुछ पर्ल्स मैंने लिए हैं वाइट कलर के। ये देखिए, इनको मैं लगाकर बो यहाँ पर रेडी करूँगी। तो स्ट्रिप को लेकर ये देखिए, हमें सेंटर से इसको फोल्ड करना है ताकि हमें सेंटर का पता रहे। और इस तरीके से ऊपर से सुई लेते हुए और इसको अच्छे से बांधना है, सिलाई से फिर पक्का करके और फिर एक मोती अटैच करना है। सभी को हमें इसी तरीके से रेडी करनी है। मैं एक आपको यहाँ पर करके दिखा रही हूँ। एक्स्ट्रा धागा हो तो सबको काट लें। इस तरीके से हमें सारी ये बनानी है। ये देखिए, मैंने सभी को बना के तैयार कर लिया है। अब हमें स्लीव के दोनों पार्ट लेने और हाफ इंच अंदर दबाते हुए, ये देखिए इतना हमारा ब्लाउज में जब इसको जॉइंट करेंगे तो ऊपर हमारा इतना दब जाएगा, तो इतना हमें यहाँ पर छोड़ना है। अगर हम ऊपर लगाएंगे तो एक स्ट्रिप तो हमारे दबाव में ही चली जाएगी, इसलिए हमें इसे थोड़ा नीचे लगाना है। हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा हमने काटा था और हाफ इंच हमें अंदर लेना है। इस तरीके से बराबर से रखते जाएं और स्टिच लगाते जाएं। बनने पर बहुत सुंदर ये हमारी डिजाइन लगती है स्लीव पर। सिंपल है बट बहुत सुंदर ये डिजाइन लगती है। बनने में भी बहुत जल्दी रेडी हो जाती है। ये देखिए, सिक्स बो मेरी यहाँ पर लगी है और उससे मेरी पूरी स्लीव में ये कवर हो गई है। स्लीव की लंबाई से जांच के आप पहले एक बार इनको अच्छे से नाप लें कि कितनी आपके यहाँ पर आने वाली है। अब दूसरी साइड ये देखिए, हाफ इंच अंदर दबाते हुए और पूरे पर हमें सिलाई कर देनी है।
बराबर से पकड़ते हुए यहाँ पर आगे पीछे ना हो जाए, हमारी दोनों साइड बिल्कुल सेम होनी चाहिए, इसलिए अच्छे से मैच करते हुए हमें इनको लगाना है। हाफ इंच से ज़्यादा नहीं दबाना, नहीं तो छोटी बड़ी हो जाएंगी ये बो हमारी, तो स्लीव का जो फिनिशिंग है एकदम ख़राब हो जाएगी। ये देखिए कंप्लीट हमारी यहाँ पर ये लग चुकी है। अब मैं यहाँ पर थोड़ी साइड में ये सिलाई कर लेती हूँ ताकि दोनों साइड से अंदर से अच्छे से दब जाए। आप चाहें तो सिलाई लगाएं या ना भी लगाएं। ये देखिए स्लीव का डिज़ाइन हमारा इसमें कंप्लीट हो गया है। दोनों स्लीव मैंने कंप्लीट बना लिए। ये देखिए अब हमें क्या करना है, एक स्लीव के ऊपर एक स्लीव को रखना है और जो सीधी साइड है वो दोनों हमारे अंदर होनी चाहिए। अब हमें जो फ्रंट में कट लगाते हैं वो हमें जब कंप्लीट डिज़ाइन बन जाएगी हमारी तभी लगाना है, उससे पहले वो नहीं लगाना है। ये देखिए इससे हमारा कट भी परफेक्ट आता है, छोटी बड़ी स्लीव भी नहीं होती। अब इसमें सेफ लगा के मैं यहाँ पर इसी सेप पर यहाँ पर कटिंग लगा दूँगी। इस बात का ध्यान रखें स्लीव आप सही रखें, मेरी सीधी साइड दोनों अंदर की साइड है। ये देखिए ये हमारा फ्रंट में जॉइंट होंगी। इस तरीके से स्लीव डिज़ाइन मेरी कंप्लीट होती है। वीडियो मेरा अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.